Hello dear student, welcome to our lecture. चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं और आज का लेक्चर हमारा लेक्चर नंबर 29 और हम पढ़ने वाले हैं Net worth और Owners Equity और Capital. मीन्स ये तीनों शब्दों का मतलब एक ही है, या तो आप उसे Net worth बोलो या Owners Equity बोलो या फिर उसे Capital बोलो। ये जो कॉन्सेप्ट है आज का आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। यहाँ तक कि आप जब भी हायर स्टडी के लिए भी जाओगे तभी भी आपको ये कॉन्सेप्ट बहुत काम में आने वाला है। तो इस कॉन्सेप्ट को आप काफ़ी अच्छे तरीके से आपको यहाँ पे सीखना चाहिए। तो ये टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि Owners Equity या फिर Capital होता क्या है। Capital का मत-, मतलब तो आपको पता ही है, Capital means a fund invested by the proprietor in the business. तो जो भी प्रोप्राइटर है उसने जो भी फ-, पैसे लगाए हैं उसे हम क्या बोलते हैं, Capital बोलते हैं। अगर मैं यहाँ पे आपको अभी के टॉपिक का एक ओवरव्यू दूँ कि हम क्या सीखने वाले हैं तो मैं ऐसे बता सकता हूँ। जो भी हमारा बैलेंस शीट बनता है उसमें दो साइड होते हैं, एक लायबिलिटी साइड होता है और एक असेट साइड होता है। लायबिलिटी साइड को फर्दर मैं दो पार्ट में डिवाइड कर सकता हूँ, एक तो Capital पार्ट और एक लायबिलिटी पार्ट। Capital पार्ट का मतलब ये कि ऐसे पैसे जो ओनर्स जो है बिजनेस में इन्वेस्ट करता है, और जो अदर लायबिलिटी है वो कौन सा पार्ट होता है, वो जो पैसे हमें दूसरे को रीपेमेंट करना है। ठीक है, क्यों रीपेमेंट करना है, क्योंकि हमने कुछ उनसे बेनिफिट लिए हैं फॉर द बिजनेस पर्पज। और तीसरा पार्ट क्या होता है हमारा असेट्स का। तो ये तीनों पार्ट्स जो है हमने ऑलरेडी अपने पिछले लेक्चर्स में हमने तीनों पार्ट्स को कवर किया है। अब उनके आपस में जो रिलेशनशिप है वो मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ। <clears throat> देखिए, चलिए अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं, Net worth और Owners Equity और Capital. The amount or fund provided by the proprietor in the business is called as capital, as well as the excess of assets over liability of a business is known as capital or net worth. अब ये जो मीनिंग है excess of assets over liability, ये थोड़ी देर में मैं आपको सिंप्लीफाई करके इसका मीनिंग बता दूंगा। देखिए, जैसे यहाँ पे क्या लिखा है, एक्सेस ऑफ असेट्स मतलब असेट्स आपका ज़्यादा है ओवर लायबिलिटी, लेकिन ये कौन सी लायबिलिटी की बात कर रहा है, आउटसाइडर लायबिलिटी। जैसे आपका देखिए ये एग्जांपल जो मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, आपका टोटल असेट्स कितने का है, अगर आप असेट्स का टोटल लेगो तो कितना आएगा, 1,60,000। और आउटसाइडर लायबिलिटी कितनी है आपकी, देखिए loan and advances 20,000, current liability 40,000। ये आपकी आउटसाइडर लायबिलिटी है। क्यों आउटसाइड, आउटसाइडर लायबिलिटी है, बिकॉज जो Capital है वो तो ये है जो, जो किसने इन्वेस्ट करके रखा है, प्रोप्राइटर ने।
इस Capital में क्या-क्या आता है देखिए, सबसे पहले तो Capital का अमाउंट आता है जो प्रोप्राइटर पैसे इन्वेस्ट करता है इनिशियली अपने बिजनेस को रन करने के लिए। फिर ड्यूरिंग द ईयर आपने जो भी प्रॉफिट कमाया है वो भी आपका Capital माना जाएगा, अगर आप पूरा पैसा बिजनेस के लिए यूज़ करते हो तो। लेकिन इसने 50,000 में से क्या किया है, या फिर उसने जितने भी पैसे इन्वेस्ट किए उसमें से 30,000 उसने पर्सनल पर्पज़ के लिए विड्रॉ कर लिए हैं, तो Capital से माइनस हो जाता है। तो ये तीनों का जो भी टोटल आएगा, इन तीनों का टोटल लेंगे तो 1 लाख रुपीज़ आएगा, that is a Capital of the business. ठीक है, और तो ये, ये आपको समझ में आ गया होगा, excess of assets over liability. Excess of assets मतलब ये ज़्यादा, ओवर लाइबिलिटी मतलब ये लाइबिलिटी इसमें से माइनस कर दीजिए तो आपका आंसर आ जाएगा Capital. तो 1,60,000 minus 20,000 minus 40,000, you will get rupees 1 lakh as a Capital. इसी कॉन्सेप्ट को हम अभी कुछ एग्जाम्पल्स के रूप में भी करने वाले हैं जो आपके स्टडी मटेरियल में दिया है। तो आपको खा-, काफ़ी अच्छे से इन तीन पार्ट पे ध्यान देना पड़-, ध्यान देना पड़ेगा इन तीनों पार्ट पे। पहला तो पार्ट है आपका Capital, दूसरा जो पार्ट है उसे हम क्या बोलते हैं आउटसाइडर लायबिलिटी, और जो तीसरा पार्ट होता है वो आपका होता है असेट्स। देखिए net worth includes Capital and reserve. Capital and reserve का मतलब ये जो नेट प्रॉफिट है इट इज़ योर रिजर्व, जो पैसा आप बिजनेस में वापस से री इन्वेस्ट करने के लिए रख लेते हो उसे हम बोलते हैं reserve. Capital can be in the form of cash और काइंड, मीन्स जो भी Capital इन्वेस्ट होता है ये वाला अमाउंट, जो जैसे एटी, एटी थाउजेंड रुपीज़ जो प्रोप्राइटर ने इन्वेस्ट किया वो कैश में भी हो सकता है, काइंड में भी हो सकता है। काइंड मतलब असेट्स वगैरह, जैसे आपने, अ, पर्सनल जो आपका लैपटॉप था वो बिजनेस में लेके आ गए, या फिर आपकी पर्सनल कार थी वो आप बिजनेस पर्पस के लिए यूज़ कर रहे हो, तो उसे हम क्या बोलते हैं kind, Capital in kinds. Net worth का, Net worth और Owners Equity और Capital, देखिए ये तीनों का मतलब एक ही है, Net worth, Owners Equity और Capital, ये तीनों को एक ही सब, एक ही नाम है तीनों का, आपको इसको ध्यान से याद रखना है। Owners Equity बोल दो उसे, या फिर टोटल इक्विटी, सॉरी यहाँ पे Net worth बोलो आप उसे, या तो Owners Equity बोलो, या तो उसे Capital आप बोलो। यहाँ पे एक इक्वेशन भी है, देखिए यहाँ पे Owners Equity मतलब ये जो आपको कैलकुलेट करना है, दिस इक्वल टू दिस। अगर मैं आपको चलो सिंपल फार्मूला पूछूँ कि आप ये Capital कैसे कैलकुलेट करोगे, तो आप ये बोलोगे दिस इक्वल टू दिस मतलब total assets minus outsider liability. तो यही फार्मूला सिंपल से है, Owners Equity equal to total Equity, total Equity मतलब असेट्स, ठीक है, तो total assets minus creditors Equity liability, creditors Equity liability का मतलब आउटसाइडर लायबिलिटी।
तो ये किस तरीके से कैलकुलेट होता है, देखिए Owners Equity और Capital equal to one lakh sixty thousand minus twenty thousand minus forty thousand. One lakh sixty क्या है, टोटल असेट्स और ये आउटसाइडर लायबिलिटी, तो आपको क्या मिल जाएगा, Owners Capital. और हमारे एग्जाम्पल में Owners Capital कितना है, रुपीज़ वन लाख। तो one lakh sixty thousand minus twenty thousand minus forty thousand, you will get rupees one lakh. अगर आप, मैं आपको बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में बताऊं कि ये इक्वेशन जो मैंने यहाँ पे लिखा है आपके स्टडी मटेरियल में इस तरीके से इक्वेशन बताया है, इसको और सिंप्लीफाई करके मैं बताऊं तो आप ऐसे लिख सकते हो, Capital equal to means this amount equal to total assets this amount minus, minus outside liability. तो आउटसाइड जो भी आपकी लाइबिलिटी होती है उसे आप माइनस कर दो तो आपको क्या मिल जाएगा, Capital. अब इस कॉन्सेप्ट के ऊपर कुछ आपके स्टडी मटेरियल में एग्जांपल्स दिए हैं तो उसे हम कवर कर लेते हैं। Example, if the Capital of business is rupees four lakhs and creditors rupees two lakhs then, तो सबसे पहले आपको कोई भी क्वेश्चन आए सबसे पहले मैंने जो आपको इक्वेशन बनाया पहले आप वो इक्वेशन लिख लीजिए। इक्वेशन क्या है आपका, Owners Equity मतलब Capital equal to total assets means assets, total equity, total equity मतलब assets minus creditors equity means liability. और इसी, उसी को हम अपने फॉर्मूले में यहाँ पे फिटअप, फिलअप कर लेते हैं। जैसे Owners Equity मतलब Capital की बात कर रहे हैं तो Capital हमारे क्वेश्चन में कितना है, फोर लाख रुपीज़, तो आप यहाँ पे फोर लाख रुपीज़ लिख लीजिए। इक्वल टू what, अब ये, ये, ये कौन सा अमाउंट आता है, टोटल असेट्स का अमाउंट आता है, टोटल इक्विटी का, वो तो आपको दिया नहीं है तो इसको हम लोग ब्लैंक रखते हैं। माइनस क्या करना है हमें, देखिए क्रेडिटर्स दिया है, क्रेडिटर मतलब आउटसाइडर लाइबिलिटी, तो वो आप माइनस कर दो, तो यहाँ पे आंसर कितना आएगा आपका, सिक्स लाख रुपीज़। ठीक है, तो आपका टोटल असेट्स कितना है, सिक्स लाख। तो ये फॉर्मूला आपको अच्छे से याद होना चाहिए, Owners Equity Capital equal to total equity, total equity means assets minus creditors equity और लाइबिलिटी। आपको अगर एग्जाम में ये पॉइंट याद नहीं है तो आप सिंपली ये भी लिख सकते हो, Capital equal to total assets minus outsider liability, तो भी आपका आंसर ये आएगा। और ये इसका कैलकुलेशन ऐसे भी हो सकता है, total equity means total assets equal to liability plus Capital, because equity <clears throat> जो असेट्स होता है वो किसके बराबर होता है, लायबिलिटी प्लस Capital के बराबर। तो six lakh equal to two lakhs plus four lakhs. यहाँ पे मैं आपको बैलेंस शीट का भी प्रेजेंटेशन बता देता हूँ कि अगर ये क्वेश्चन आपको बैलेंस शीट के हिसाब से पूछा होता तो इस तरीके का कुछ आपका बैलेंस शीट बनता। देखिए यहाँ पे पहले मैं आपको बता देता हूँ Capital, Capital कितना आपका फोर लाख रुपीस, तो देखिए यहाँ पे फोर लैक्स है Capital. अगर आपका Capital फोर लाख रुपीस है और क्रेडिटर्स मतलब आउटसाइडर लाइबिलिटी, सपोज ये लोन एंड एडवांसेस कुछ नहीं है, आउटसाइडर लाइबिलिटी कितना दो लाख रुपए है, तो आपका असेट्स कितना होगा, तो आप इसका अगर टोटल लेते हो तो कितना आता है सिक्स लाख रुपीस।
तो आपको तो ये पता ही है कि जो भी मेरा बैलेंस शीट का टोटल होता है वो तो इक्वल होता है। अगर टोटल लाइबिलिटी इतना है तो टोटल असेट्स भी इतना होना चाहिए। तो ये मेरा बैलेंसिंग फिगर आंसर आ जाएगा सिक्स लाख रुपीज़। ठीक है, तो ये मैंने आपको बैलेंस शीट का प्रेजेंटेशन कैसे होता वो भी बता दिया। एक दूसरा एग्जाम्पल कर लेते हैं। If total assets are rupees one lakh fifty thousand, means आपका टोटल असेट्स कितना है one lakh fifty thousand and outsider liability is are rupees fifty thousand, तो आउटसाइडर लाइबिलिटी जो है वो फिफ्टी रुपी फिफ्टी थाउजेंड है। Then owners capital, तो Capital के बारे में पूछ रहा है, ठीक है, तो इसका आंसर तो काफ़ी सिंपल होगा क्योंकि टोटल असेट्स में से आउटसाइडर लाइबिलिटी माइनस कर दोगे तो ये आ जाएगा आपका। तो one lakh fifty thousand minus fifty thousand answer क्या आने वाला है आपका वन लाख रुपीज़। किसका आने वाला है? Capital का, मीन्स आपका Capital एक लाख रुपया होगा। यहाँ पे मैंने इसे, अ, रेड करके क्यों यहाँ पे हाईलाइट किया है, because I think study material में थोड़ा सा मिसप्रिंट हुआ है, तो आप उसको थोड़ा सा करेक्शन कर सकते हैं अपनी स्टडी मटेरियल में, इसके लिए मैंने यहाँ पे रेड करके रखा है। देखिए Owners Equity हमारा सिंपल सा जो फॉर्मूला है वही हम लगाएंगे। Owners Equity और capital equal to total equity means assets minus creditors equity liability. Creditors equity liability मतलब आउटसाइडर लाइबिलिटी। तो यहाँ पे क्या आंसर आएगा, one lakh fifty thousand minus fifty thousand, तो आंसर आपका आएगा रुपीज़ वन लाख। और आपके स्टडी मटेरियल में इस तरीके से बताया क्रेडिटर और equity equal to assets minus capital, तो असेट्स में से Capital भी माइनस करेंगे तो आपका आंसर देखिए आपके पास, अ, ये क्रेडिटर्स कितना दिया है आपको, मीन्स आउटसाइड लाइबिलिटी फिफ्टी थाउजेंड और असेट्स कितना है आपका वन लाख फिफ्टी, बराबर है। तो ये फिफ्टी थाउजेंड और ये वन लाख फिफ्टी है, तो ये बैलेंसिंग फिगर कितना आएगा, एक लाख ही आएगा, बराबर है। यहाँ पे मैं आपको बैलेंस शीट का भी प्रेजेंटेशन बता देता हूँ किस तरीके से। देखिए आपके क्वेश्चन में क्या दिया था, टोटल असेट्स के बारे में बताया था कितना वन लाख फिफ्टी, तो मैंने यहाँ पे टोटल असेट्स कितना लिया वन लाख फिफ्टी। उसके बाद उन्होंने और क्या दिया क्वेश्चन में आपको आउटसाइडर लाइबिलिटी, आउटसाइडर लाइबिलिटी मतलब लोन एंड एडवांसेज और करंट लाइबिलिटीज, तो इनका टोटल कितना है फिफ्टी थाउजेंड। तो अगर ये टोटल एक लाख पचास है और ये टोटल फिफ्टी थाउजेंड है आउटसाइड लाइबिलिटी, तो Capital तो एक लाख ही होने वाला है। तो दिस इज योर आंसर। यहाँ पे मैंने आपको बैलेंस शीट में किस तरीके से प्रेजेंटेशन होगा फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग मैं यहाँ पे आपको बैलेंस शीट भी बना के बता रहा हूँ। एक और एग्जाम्पल है आपका, if total assets of the business are rupees five lakhs and outsider liability are rupees two lakhs, the owners equity, तो Owners Equity क्या होगा, तो सिंपल जो फार्मूला है वो लिख देते हैं और उसके बाद उसमें इक्वेशन में फिलअप कर देते हैं, जो भी अमाउंट्स हमें फिगर्स दिए उसको फिलअप कर दो, बैलेंसिंग फिगर आपको आंसर मिल जाएगा। Owners Equity और capital equal to total assets minus creditor equity liabilities.
और Owners Equity equal to assets minus liability. आपके स्टडी मटेरियल में काफ़ी टाइम कुछ अलग-अलग फॉर्मूले अलग-अलग तरीके से लिखा है, तो मैंने यहाँ पे उस तरीके से भी आपको लिख के बता दिया है कि Owners Equity और Capital equal to assets minus liability, लेकिन ये कौन सी लाइबिलिटी है, आउटसाइडर लाइबिलिटी। यहाँ पे कुछ नहीं बोला है तो इसका मतलब क्या है, आउटसाइडर लाइबिलिटी है ये। तो देखिए 3 लाख रुपए आंसर आने वाला है, बिकॉज असेट्स कितना दिया आपका 5 lakhs minus liability, outsider liability कितना 2 लाख, तो आंसर कितना आएगा 3 लैक्स। बैलेंस शीट में कुछ इस तरीके से प्रेजेंटेशन होगा। देखिए आपका टोटल असेट्स कितना है 5 लाख रुपीज़, आप इसका टोटल करोगे तो कितना आएगा 5 lakhs and outsider liability 2 lakhs. तो आउटसाइडर लाइबिलिटी देखिए advance loan and advances 1 lakh rupees, current liabilities 1 lakh rupees, तो ये कितना आपका 2 लाख हो गया टोटल। तो बैलेंसिंग फिगर क्या आने वाला है आपका, Capital आने वाला है 3 लाख रुपया, तो ये आपका आंसर है। ठीक है, होप आज का वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। Thanks for watching our videos.